हेलो एंड welcome नमस्कार दोस्तों एंड डियर लर्नर्स आज हम बात करने जा रहे हैं एक नए अपडेट की, जो कि छत्तीसगढ़ शासन उच्च शिक्षा विभाग द्वारा आज दिनांक 25 जून 2024 को जारी किया गया है और यह है हमारे PhD increment के संबंध में। PhD increment के संबंध में यह आदेश जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि जो दिनांक तीस तीन दो हज़ार दस कंडिका बारह अ में जो व्यवस्था की गई थी उसके संबंध में स्पष्टीकरण जारी किया गया है और उसमें कहा गया है कि जो पुनरक्षित वेतनमान है, मतलब अभी का पुनरक्षित वेतनमान है 7th पे, तो 7th पे में जो PhD और एमफिल के संबंध में क्रमशः 5 और 3 अग्रिम वेतन वृद्धि की पात्रता थी उसमें संशोधन किया गया है। तो क्या संशोधन किया गया है उसको हम देखते हैं। उसमें यह संशोधन किया गया है कि जो PhD और एमफिल की उपाधि में जो 5 और 2 अग्रिम वेतन की पात्रता जो तीस तीन दो हज़ार दस के अनुसार दी गई थी, उसकी कंडिका बारह अ में जो संशोधन किया गया है उसके बारे में बात की गई है। तो इस प्रकार जो एमफिल जो PhD एम फील धारक जो शोधार्थी थे उनको कितनी अग्रिम वेतन की पात्र होगी, उनको केवल 2 अग्रिम वेतन की पात्रता होगी, है ना। तो और अगर जो PhD की उपाधि प्राप्त करता है उसे 5 और एमफिल को 2 की पात्रता होगी। परंतु अगर जो विद्यार्थी है जिनके पास दोनों उपाधि है तो उन्हें 5 से ज़्यादा अग्रिम वेतन वृद्धि प्राप्त नहीं होगी। तो चलिए देखते हैं इसके संबंध में जो ये तीस दस दो हज़ार, तीस तीन दो हज़ार दस की कंडिका बारह अ में क्या व्यवस्था की गई थी। तो एक जो इसके पूर्व एक आदेश आया था जिसके तहत जो हमें बहुत सारी रोक लगाई गई थी, जो थी सत्ताईस दो दो हज़ार इक्कीस को महालेखाकार को लिखा था, किसने, कार्यालय उच्च शिक्षा ने ही, और इसमें इस तरह के प्रावधान कर दिए गए थे जिससे ये इस पर रोक लग गई थी और जो PhD धारक है या एमफिल धारक है उनको अग्रिम वेतन वृद्धि नहीं दी जा रही थी 7th पे में, जैसा सेवेंथ सीपीसी के रिकमेंडेशन के आधार पर। तो इसमें हाईकोर्ट से भी में ये मैटर प्रकरण चल रहा था, परंतु आज दिनांक 25 की जो डेट पे ये जो स्पष्टीकरण आ गया है, संशोधन आ गया है, उससे PhD धारकों को अपनी या एमफिल धारकों को अपनी अग्रिम वेतन वृद्धि के रास्ते क्लियर हो गए हैं। तो उस दौरान जो उच्च शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया था PhD और एमफिल के संबंध में, उसमें स्पष्टीकरण दिया गया था जो महालेखाकार को उन्होंने भेजा था, और उसमें भी यही तीस तीन दो हज़ार दस का जो रेफरेंस दिया गया था उसमें 2006 के अनुसार जो छठवां वेतन आयोग लागू किया गया था उसके लिए दिया गया था, और उसमें बताया गया था कि एमफिल और PhD को क्या लाभ मिलेंगे। तो कंडिका बारह अ जिसका संशोधन आज दिनांक 25 तारीख को किया गया है 2024 में, उसमें यह कहा गया था PhD और एमफिल को क्रमशः पाँच और तीन अग्रिम वेतन की वृद्धि की पात्रता होगी और इस तीन अग्रिम वेतन वृद्धि को आज दिनांक संशोधन करते हुए कितनी वेतन वृद्धि कर दी गई है, तीन अग्रिम वेतन वृद्धि को, तीन अग्रिम वेतन वृद्धि को दो अग्रिम वेतन वृद्धि में बदल दिया गया है, दो में बदल दिया गया है। ठीक है, परंतु जो उक्त आदेश है, पूर्व का आदेश है जो आज दिनांक को लागू हुआ है, जिसमें कहा गया है कि जो शेष प्रावधान है वो यथावत रहेंगे। तो शेष प्रावधान में किसमें चेंज किया है, बारह ए या बारह क को चेंज किया है, परंतु बा परंतु बारह ब और बारह ख यह उसी अनुसार यथावत लागू रहेगा। तो इसमें जो चेंज हुआ है उसमें वो यथावत लागू रहेगा और उसमें कोई चेंज नहीं किया गया है। तो हमारा जो बारह ब है, जिस अनुसार आप सभी की पात्रता जो इन सर्विस हैं उनकी पात्रता बनती है। तो इसमें घबराने की बात नहीं है कि केवल फ्रेश PhD को दिया जा रहा है। ठीक है, तो इस फ्रेश PhD को ना देते हुए इन सर्विस के लिए भी यह प्रावधान लागू होगा। ठीक है, उसी प्रकार अगर हम और स्पष्टीकरण चाहें तो दिनांक 22/10/2016 को भी कार्यालय उच्च शिक्षा ने आदेश निकाला था, जिसमें दो संदर्भ दिए गए थे जो उसके एक दिन पूर्व लागू हुआ था और इसी को उसने अधिक्रमित किया था। और जो दो जो दूसरा रेफरेंस था और उसमें यही तीस तीन दो हज़ार दस के रेफरेंस को लिया गया था और जिसमें सहायक प्राध्यापक एवं क्रीड़ा अधिकारी ग्रंथपाल इन सभी के लिए लागू किया गया था। और इसमें बताया गया था कि दो अग्रिम वेतन वृद्धि एमफिल धारकों को होगी और पांच अग्रिम वेतन वृद्धि होगी किन्हें, जो कि PhD करके ज्वाइन किए हों, और जो इन सर्विस कैंडिडेट जिन्होंने इन सर्विस की थी PhD उन्हें तीन अग्रिम वेतन वृद्धि की पात्रता होगी। तो इस प्रकार अगर हम यह देखें कि जो आज दिनांक 25 को ये जो आदेश जारी हुआ है, इसमें अगर स्पष्टीकरण नहीं है तो हम रिफ़र कर सकते हैं 2016 22/10/2016 का उच्च शिक्षा का एक आदेश और साथ ही साथ जो एक आदेश हाईकोर्ट का या महालेखाकार को लिखा गया था सत्ताईस दो दो हज़ार इक्कीस का, इनको रिफ़र करते हुए हम स्पष्टीकरण ले सकते हैं। Thank you for watching this video. Hope आपको ये जानकारी क्लियर हुई होगी और इस जानकारी के अनुसार आप अपने इंक्रीमेंट के लिए पात्रता कर पाएंगे और अप्लाई कर पाएंगे। Thank you.